Hi everyone, once again welcome back to my channel. My name is Shashi Kumar, currently I pursuing my final year of MBBS। यार आज के इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम बात करेंगे। यार अभी 2024 का application form रिलीज तो हो गया है, लेकिन बहुत सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि पहले एक बार सही तरीके से समझ जाओ कि आखिर क्या चीज़ें तुम्हें कैसे अपलोड करना है, ताकि आप मिस्टेक ना करो। यार पिछले 2023 में काफ़ी सारे बच्चे ऐसे थे जो थंब इंप्रेशन में गलत कर दिए, फोटोग्राफ अपलोड करने में गलत कर दिए और उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, रिजेक्ट हो जाता है, आपके पास ऑप्शन दोबारा नहीं आएगा इन सब चीज़ों को चेंज करने के लिए। तो आपको कैसे फोटोग्राफ्स अपलोड करने हैं, अदर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, मैं पाँच मिनट आपका लूंगा, पूरा एकदम क्लियर वे में आपको समझा दूंगा। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करना है application form में। वो सारा डॉक्यूमेंट इकट्ठा रखना, उसको चेंज करके रखना साइज में, और उसके बाद application form फिलअप करना शुरू करना। ठीक है, तो सबसे पहले हम आपको ये बता रहा है कि भैया आपको तो पहले चाहिए फोटोग्राफ, ठीक है, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और एक पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ। देखो फोटोग्राफ का लोचा तुम्हारे अंदर नहीं होना चाहिए। मैं तुम्हें दिखा दे रहा हूं कि एनटीए ने खुद एक अपने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में ऐसा डाला है, ठीक है। इसका कहने का मतलब क्या है कि आपका जो फोटोग्राफ होना चाहिए, एक तो पोस्ट कार्ड साइज होना चाहिए और एक सॉरी एक पासपोर्ट साइज और एक पोस्ट कार्ड साइज, दो हो गया। अब करना क्या है कि जो तुम्हारा पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ होगा उसका बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए। अगर आप किसी साइबर कैफे वगैरह में जाके बनवाते हो तो वो लोग वो लोग ब्लू कर देते हैं, कोई और कलर कर देते हैं, वो आपको नहीं करवाना है। आपका बैकग्राउंड कंप्लीटली व्हाइट होना चाहिए। ध्यान ध्यान से देख लो एक बार, बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए। आपका जो फोटो होगा उस फोटो के नीचे आपका कैंडिडेट नेम और डेट ऑफ टेकिंग फोटोग्राफ, समझ में आ गया? कैंडिडेट नेम और डेट ऑफ टेकिंग फोटोग्राफ ऐसा होना चाहिए। और जो फोटोग्राफ आपका पासपोर्ट साइज का होगा, सेम फोटोग्राफ आपका पोस्ट कार्ड साइज में होगा, बस साइज उसका बड़ा होगा और कुछ नहीं अंतर है, ठीक है। अब देखो, अब बात आती है कि भैया ये साइज का, ठीक है, आप तो फोटोग्राफ बनवा के ले आओगे। अब साइज का आपको क्या करना है कि ये जेपीजी फॉर्मेट में होगा। अगर आपको कोई भी चीज का साइज को कन्वर्ट करना है किसी दूसरे फॉर्मेट में, तो ऑनलाइन बहुत सारे वेबसाइट है जेपीजी में कन्वर्ट करने के लिए। आपको साइज भी बोला जाएगा वहां पे कि आप इस साइज में कन्वर्ट कर सकते हो। तो आपका 10 केबी से लेके 200 केबी के बीच में आपको फोटोग्राफ का साइज होगा। एक बार फिर से बता रहा हूं, बैकग्राउंड व्हाइट रहना चाहिए, फोटो कलर्ड होना चाहिए, आपका यहाँ पे कैंडिडेट नेम और डेट ऑफ टेकिंग फोटोग्राफ होना चाहिए। और भी चीज मैं आपको आगे बता रहा हूं कि और क्या क्या चीज को ध्यान रखना है। आपका जो फेस होगा 80% आपका विजिबल होना चाहिए, आपका दोनों कान विजिबल होना चाहिए। और फोटोग्राफ लेते समय आप कोई गॉगल्स नहीं पहन रखे होंगे। गॉगल्स वो होता है जो आप ब्लैक सनग्लासेस वगैरह होता है। आप स्पेक्टिकल्स अगर आप आपका आंख में कुछ खराबी है तो आप स्पेक्टिकल्स पहन सकते हो, लेकिन कोई गॉगल्स वगैरह नहीं होना चाहिए। समझ में आ गया ना? यहाँ पे आपको यहाँ पे डेट के बारे में अगर आपको अभी भी डाउट है कि भैया उसमें डेट कैसा होगा, तो जनवरी 1 से लेके 2024 मतलब न्यू ईयर से आगे का आपका फोटोग्राफ होना चाहिए, ठीक है। अगर आप अभी फिल करें, अगर पुराना फोटोग्राफ है तो याद रखना सेम फोटोग्राफ आपको पोस्ट कार्ड, पासपोर्ट और वही एडमिट कार्ड में भी चिपकाना पड़ेगा, ठीक है। तो कुछ एक्स्ट्रा फोटोग्राफ आप बनवा लेना। तो यहाँ पे ऐसा बोला गया है कि 4 से 6 पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ, जिसका साइज ये होगा, वो आप बनवा के रखना, क्योंकि यही फोटोग्राफ आगे काउंसलिंग में भी आपको मदद आएगा। मैं चाहता हूं कि आप सेलेक्ट हो, आप मेहनत करो अच्छे से। अगर आप अभी तक प्रिपरेशन नहीं शुरू किए हो तो यार मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे हम लोग एक 45 डेज का रिवीजन सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। आप हमारे साथ साथ बहुत सारे बच्चों के भीड़ में पढ़ना शुरू कर दोगे, एक कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ाई करना शुरू कर दोगे, ठीक है। ये समझ में आ गया। Application without photograph will be rejected, समझ में आ गया। पोलराइड कंप्यूटराइज फोटोग्राफ, अगर आप कुछ भी चालाकी करते हो तो ये सब आपका रिजेक्ट हो जाएगा, समझ में आ गया। व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, not with goggles, date of photograph mention होना चाहिए। Candidates are reminded to keep 6 से 8 पासपोर्ट साइज और 4 से 6 पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ अपने पास रखो, समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं सिग्नेचर का। सिग्नेचर में रनिंग लेटर में आपको लिखना है। अब दिखा रहा हूं मैं कैसे दिखा रहा हूं, देखो ये एक सिग्नेचर का फॉर्मेट है। जैसे मान लो कि मेरा नाम शशि कुमार है, ठीक है, तो मैं ऐसे ही ऐसे रनिंग लेटर में इस प्रकार से हमको साइन करना है। कैसे साइन करना है, तो व्हाइट पेपर पे व्हाइट पेपर होगा, ठीक है, और ब्लैक पेन से, ठीक है, ब्लैक पेन से, याद रखना ब्लैक कलर पेन से नहीं, ना ब्लू ना कलर, ब्लैक पेन से आपको व्हाइट पेपर पे साइन करना है अपना रनिंग लेटर में, कैपिटल लेटर में नहीं, ठीक है। और उसके बाद उसका फोटो खींचना है, फोटो खींचने के बाद उसको जेपीजी फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है। अब वेबसाइट मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पे ये क्या बोलते हैं, इसका साइज ये होना चाहिए 4 केबी से लेके पाँच, पचास, तीस केबी के बीच में। ये समझ में आएगा सिग्नेचर का। Signature should be in running letter, not in capital letter. और अनसाइंड सिग्नेचर, अगर आप अपने फॉर्म में सिग्नेचर अपलोड नहीं करते हो तो फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। सिग्नेचर विजिबल होना चाहिए, जब आप फोटो अपलोड करो तो फोटो खींचो तो सिग्नेचर विजिबल होना चाहिए अच्छे तरीके से, समझ में आ गया। क्योंकि सिग्नेचर आपका मैच होगा फिर वहां पे जो सिग्नेचर आप अभी अपलोड करोगे और जो सिग्नेचर आप पेपर अटेम्प्ट करते समय इन्विजिलेटर के पास सिग्नेचर करोगे वो दोनों मैच होना चाहिए, समझ में आ गया। थंब इंप्रेशन भी आपका मैच होना चाहिए, कोई चालाकी करोगे आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, समझ में आ गया।
देखो पिछले बार बहुत सारे बच्चों ने मिस्टेक करा था कि थंब इंप्रेशन में सिर्फ थंब दे दिए थे, थंब नहीं बोला जाता, यहाँ पे पूरा फिंगर इंप्रेशन था, फिंगर एंड थंब। मतलब आपको करना क्या है कि पूरे फिंगर में आप इंक लगाना, इंक लगाने के बाद ये सारा को एक पेपर पे ऐसे कर देना, समझ में आ रहा है, ये सारा को एक पेपर पे ऐसे करना, इससे क्या होगा कि आपका इस प्रकार से थंब इंप्रेशन आ जाएगा। थंब नहीं मतलब पूरे फिंगर का इंप्रेशन, पूरे फिंगर का इंप्रेशन इस प्रकार से आपका आ जाएगा। इधर लेफ्ट हैंड इधर राइट हैंड दोनों हो गया। अब इसको क्या करना है कि फोटो, कैमरा से फोटो ले लेना है, स्कैन करना है। एक एप्लीकेशन भी आता है टैप स्कैनर करके, वहां से आप उसको स्कैन कर सकते हो। आपका साइज 10 केबी से लेके 200 केबी के बीच में होना चाहिए। फोटो का फॉर्मेट जेपीजी होना चाहिए। समझ में आ गया? ये थंब, थंब तुम्हारा हो गया, ठीक है। इसका भी ध्यान रखना कि थंब कैसे लिया जाता है, यहाँ पे भी कुछ गलती करोगे तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं कि इसके अलावा और कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होता है। देखो स्कैन्ड फोटोग्राफ आपका हो गया, सिग्नेचर हो गया, left and right hand finger impression हो गया, क्लास टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट। जो बच्चा क्लास टेंथ पास कर, पास तो कर ही गए होंगे, तो आपको रेस्पेक्टेड स्कूल्स में, जैसे अगर आप सीबीएसई से पढ़े हो, अगर आप अदर स्टेट बोर्ड से पढ़े हो, तो आपको स्कूल वाले प्रोवाइड किए होंगे आपका टेंथ का सर्टिफिकेट। जस्ट फॉर एग्जांपल ये मैंने गूगल से डाउनलोड करा था, तो इस प्रकार से आपका टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट होता है। यहाँ पे लिखा रहता है कि सर्टिफिकेट का मार्कशीट है ना, इस प्रकार से यहाँ पे आपका पास्ड यहाँ पे दिखा रहता है, पास्ड, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका टेंथ का सर्टिफिकेट होगा। उसको ध्यान रखना है कि आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में अपलोड करना है। पीडीएफ, अभी तक जो चीज मैंने बताया वो था जेपीजी के फॉर्मेट में, अभी जो बताऊंगा वो पीडीएफ के फॉर्मेट में। क्लास टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट, आपका permanent and present address proof. देखो एनटीए के बुलेटिन में ऐसा एकदम अच्छे तरीके से मेंशन किया गया है कि आप अपने कोचिंग का एड्रेस मत भरोगे। आप जिस भी कोचिंग में पढ़ाई कर रहे हो, जहां पे भी प्रेजेंट हो, वो एड्रेस आपको बिल्कुल नहीं भरना है। तो आपको परमानेंट एड्रेस, जो आपका घर का एड्रेस होगा, जिसके हिसाब से आप नीट में अगर मान लो सेलेक्ट हो जाते हो तो काउंसलिंग में आपको स्टेट कोटा मिलता है, तो वो परमानेंट एड्रेस आपका होना चाहिए एड्रेस प्रूफ में। अगर आप किसी अदर कंट्री से हो, एनआरआई कैंडिडेट हो, तो उसके लिए आपको सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट, देखो अगर आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं है, मैंने एक वीडियो बनाया भी था, मैंने आपको बोला था कि आप बनवा लो, बट अगर नहीं बनवाए हो तो आपको एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी आपको मिलेगा बुलेटिन में, उसको आप फोटो खींच के स्कैन करके भर के आप भेज सकते हो कि मैं बाद में बनवा के दे दूंगा, मैं अभी इस कैटेगरी से बिलोंग करता हूं। अदरवाइज अगर आप बना चुके हो जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट, तो वो आप दे सकते हो, ठीक है। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो आपको वहां पे पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट आपको दे, देना पड़ेगा, और आप एक इंडियन हो तो यहाँ पे वैसा कुछ रिक्वायरमेंट है नहीं, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना पड़ेगा। ध्यान रखना कि अगर आप डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय कोई मिस्टेक करते हो तो ये चेंजेस नहीं होता है। अदर चीजें छोटा बहुत चेंज हो जाता है, बट डॉक्यूमेंट आप अपलोड सही से करना ताकि आप रिजेक्ट ना हो।
समझ में आ गया? एक बार और फिर से आप देख लो, सिग्नेचर आपका ऐसा होना चाहिए, पूरे हाथ का निशानी ऐसे आपको पूरा देना है, साइज आप देख लो, ठीक है। फोटोग्राफ आपको ऐसा लेना, कोई डाउट मत करो कि भैया ब्लैक एंड व्हाइट नहीं, चांस मत लो, आप कलर में बनवाओ, क्या ही जाएगा यार, कुछ पैसा थोड़ा एक्स्ट्रा लगेगा। पोस्ट कार्ड साइज फोटो और पासपोर्ट साइज फोटो सेम होना चाहिए, सेम फोटो आप आगे पूरे नीट के जर्नी तक, कॉलेज में एडमिशन तक यूज करोगे। समझ में आ गया? तो ये बताना था। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आगे मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्वालिफिकेशन सब कुछ मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। हमारा telegram channel जरूर ज्वाइन करके रखना।